सो now हम लोग आ गए हैं अपने जो है न्यू क्वेश्चंस पर, जिसमें है इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम्स। तो अगर इसको नहीं पता कि इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम क्या होते हैं तो वो एग्जाम्पल नंबर जो है I think 1 2 दोनों मैंने करवाई हुई है, उसमें एक जो है इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम की है। सो आप वहाँ से जो है कॉन्सेप्ट ले सकते हैं। नाउ आगे बढ़ते हैं exercise में। हमने सॉल्व किए 14 क्वेश्चन जो कि नॉर्मल क्वेश्चन थे। Now initial value problem आ गए हैं, यानी हमने इसमें क्या करना है, इसमें हमने जो है इक्वेशन को क्या करना है, सिंप्लीफाई भी करना है एंड then उसमें इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम जो वैल्यूज़ हमें गिवन है वो भी पुट करनी है। तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पर हम लोग जो है इक्वेशंस को कैसे सॉल्व करेंगे। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको बताइए कि आपको चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, लाइक कर देना है, शेयर कर देना है एंड कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। एंड ऑफ कोर्स अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो या फिर कोई न्यू टॉपिक हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। नाउ चलते हैं exercise की तरफ, जिसके लिए हमें चाहिए होगा बोर्ड। तो हम लोग बुक को हटाते हैं एंड स्टार्ट करते हैं अपनी सॉल्यूशंस। सो now हम लोग ने जो है क्वेश्चन नंबर 15 लिख लिया है एंड होप कि आपको यहाँ पर जो है इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम्स का पता होगा। मैं हमेशा जब भी कोई इनिशियल वैल्यूज़ आती है मैं उनका पहले से बता देती हूँ कि कौन सी वैल्यू क्या होती है, कौन सी वैल्यू क्या होती है। सो यहाँ पर जो है ये जो हमारे पास y है इसकी वैल्यू हमारे पास ये गिवन होती है 3 एंड यहाँ पर जो x की वैल्यू होती है वो क्या होती है, वो हमारे पास ये होती है जिसको 0 हम बोलते हैं। तो ये y of x जो लिखा जाता है ना, तो इसको हम लोग फिर कैसे लिखते हैं, इसको हम लोग ये वाली वैल्यू जो होती है ये हम लोग y को कंसिडर करते हैं, ठीक है। सो इस तरह से हम लोग जो है वैल्यूज़ को लेते हैं। एंड यहाँ पर अगर देखें तो डेरिवेटिव यानी y of dash की वैल्यू गिवन है। सो y की वैल्यू आपने y में पुट करनी है एंड y of dash की वैल्यू आपने y of dash में पुट करनी है। एंड साथ में x की वैल्यू यहाँ पर भी जो है वो 0 है एंड y of dash की वैल्यू भी जो है वो 0 है। सो आपके इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम्स आपको पता होंगे कि किस तरह से पुट किए जाते हैं एंड मैंने दोबारा से रिमाइंडर दे दिया है। नाउ चलते हैं अपने सॉल्यूशंस की तरफ। तो सबसे पहले हम लोग क्या बनाते हैं, अगर आप भूल नहीं गए तो सबसे पहले हम लोग एक्सिलरी या फिर करेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाते हैं। सो चलिए इसका भी हम लोग बना देंगे एंड साथ में हम लोग लिख देंगे कि d जो है वो हमारे पास m को m के इक्वल, तो यहाँ पर हम डायरेक्ट m put कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, m square plus m हो जाएगा एंड -2 इक्वल टू 0 हो जाएगा। तो एक्सिलरी इक्वेशन या तो करेक्टरिस्टिक इक्वेशन हमने बना लिया है। नाउ इसको क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट ना, इसको मतलब हम लोग क्या करेंगे, फैक्टराइज करेंगे। तो ये हो जाएगा हमारे पास m square, ये हो जाएगा प्लस 2m minus m minus 2 equal to 0। तो ये हो गया हमारे पास। देखिए इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमारे पास 1 आएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 आएगा। तो मैं first and last term method से करती हूँ हमेशा, ज़्यादातर मैं यही मेथड यूज़ करती हूँ, मुझे यही मेथड ज़्यादा पसंद है, ठीक है। सो यहाँ से हम लोग जो है m को कॉमन ले लेंगे, ये हो जाएगा m और ये हो जाएगा +2, एंड यहाँ से हम लोग -1 को कॉमन ले लेंगे, ये हो जाएगा m plus 2 equal to 0। यहाँ पर हो गया m minus 1, m plus 2 equal to 0, दोनों को इक्वल टू 0 कर दें, ये हो जाएगा m minus 1 equal to 0, m plus 2 equal to 0, ये हो जाएगा m equal to 1, ये हो जाएगा m equal to -2। तो दो रूट आ गए हैं हमारे पास, और अगर वहाँ पर देखिए तो सेकेंड ऑर्डर था, दो रूट आ गए, तो मतलब हमने जो काम किया है वो बिल्कुल सही किया है। सो दो रूट आ गए हैं। हम लोग क्या करेंगे अब इसका जो है हम लोग जनरल solution निकालेंगे। और आपको पता है जब भी हमारे पास दो रूट जो है वो रियल होते हैं तो हम लोग इसके लिए क्या solution बनाते हैं, हम लोग बनाते हैं roots are real and distinct. तो रियल एंड डिस्टिंक्ट का जो हमने जनरल solution बहुत दफ़ा किया हुआ है वही यहाँ पे यूज़ करेंगे, जो होगा y is equals to c1 e की power m1x plus c2 e की पावर m2x। सो चलिए इसमें वैल्यूज़ पुट कर देते हैं। m1 को हम लोग बोल देंगे कि वो 1 है, सो ये हो जाएगा e की पावर x और प्लस c2 e की पावर ये हो जाएगा m2 को हम लोग -2 बोल देंगे और ये हो गया x। यहाँ पर आप लिख सकते हैं m1 जो है 1 है, m2 जो है वो -2 है। सो ये हो गया है हमारे पास। नाउ ये हो गया हमारे पास फर्स्ट वैल्यू। अब हम क्या करेंगे, अब हम लोग फाइंड करेंगे c1 और c2 जो हमारे पास है, इसको हम लोग इसमें हम लोग वैल्यूज़ पुट करेंगे। कौन सी वैल्यूज़, ये फर्स्ट वाला, ठीक है। तो दो कंडीशन है, पहली कंडीशन पुट करेंगे। तो पहली कंडीशन में y क्या दिया गया है, y 3 दिया गया है and is equals to c1 x 0 दिया गया है। तो e की पावर 0 क्या होता है हमारे पास, वो तो हमें ऑलरेडी पता है, ठीक है। सो ये भी 2 0 0 हो जाएगा। सो ये हो जाएगा 3 इक्वल टू ये हो जाएगा c1 plus c2 हो जाएगा, सही है। सो इसको हम लोग इक्वेशन नंबर 1 बोल देंगे। सो ये हो गया इक्वेशन नंबर 1, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग ने ये तो ले लिया ना, यहाँ पर अगर देखें तो हमें y dash की 1 है, बट y dash तो हमने फाइंड नहीं किया, तो हम लोग इसी से जो इक्वेशन नंबर, अच्छा इसको मैं इक्वेशन नंबर 2 बोल दूँगी, हाँ क्योंकि वो 1 मैंने ऑलरेडी दिया हुआ है। तो ये जो इक्वेशन नंबर 2 है हम लोग इसको एज it is जो है वो छोड़ देंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर 1 में काम करेंगे। सो इक्वेशन नंबर 1 क्या है हमारे पास, इक्वेशन नंबर 1 में अगर देखें सो यहाँ पर y है, हमें y dash find करना है। इक्वेशन 1 से ही हम लोग y of dash find करेंगे, ठीक है। सो चलिए इक्वेशन 1 को ले, सो मैं क्या करूँगी, मैं इसको हटा दूँगी और जो इक्वेशन नंबर 2 है मैं उसको यहीं पर रहने दूँगी, उसमें हम लोग अभी काम करेंगे। तो इक्वेशन नंबर 1 क्या था हमारे पास, y equal to c1 e की पावर x plus c2 e की पावर माइनस 2x। तो अब इसके डेरिवेटिव निकालेंगे विद रिस्पेक्ट टू x। तो अगर हमें पता है y of dash हो जाएगा dy by d of x हो जाएगा इक्वल टू, अगर यहाँ पर हम लोग देखें तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास c1 है और साथ में जो है e है, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ये एज it is रहेगा, e की पावर x जब हम लोग डेरिवेटिव लेते हैं तो e की पावर x ही आता है, प्लस अगर यहाँ पर देखें तो ये जो -2 है पावर के नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारे पास -2 c2 e की पावर -2x, ठीक है। सो ये हमारे पास हो गया है इक्वेशन नंबर 3, मैं बोल दूँगी इसको। नाउ क्या करेंगे, इसको और इसको ऐड या फिर सब्ट्रैक्ट करेंगे ताकि जो है हमारे पास वैल्यूज़ आ जाए। बट उससे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है इक्वेशन नंबर 3 में वैल्यूज़ पुट कर देंगे, ये वाली इनिशियल वैल्यू। तो यहाँ पर हमें जो है y 0 दिया गया है, y dash और x की बात की जाए वो भी 0 है, तो c1 e की पावर 0 1 होता है, तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट 1 लिख दूँगी, -2 c2 और e की पावर क्या हो जाएगा 0, तो वो 1 ही आएगा, तो मैं इसको एज it is छोड़ दूँगी। ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर 4। Now हम लोग यूज़ करेंगे इन दोनों को और c की वैल्यूज़ को निकालेंगे, c1 और c2 की वैल्यू को, ठीक है। सो चलिए यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, c1 c2 की वैल्यू निकालेंगे एंड then equation number 1 में पुट करेंगे, ठीक है। सो मैं इन दोनों इक्वेशंस को ले लेती हूँ, 4 यहाँ पर है, दोबारा लिखते हैं। सो इक्वेशन नंबर जो है हमारे पास पहले क्या था, वो था हमारे पास 3 इक्वल टू c1 और प्लस c2, और दूसरा इक्वेशन क्या था 0 equal to c1 minus 2 c2, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन से, ये इक्वेशन 2 था मेरे ख्याल से और ये इक्वेशन 4 था, इन दोनों को प्लस माइनस करके जो है हमारे पास c की वैल्यू आ जाएगी। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम लोग इसको ऐड करेंगे, तो ये हो जाएगा हमारे पास प्लस, ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा प्लस, ठीक है। ये दोनों कैंसिल, 3 जो है वो हमारे पास 0 आ जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास 3 c2, सही है, 3 और 3 कैंसिल, तो c2 की जो वैल्यू है वो हमारे पास क्या आ जाएगी, वो हमारे पास 1 आ जाएगी, ठीक है। नाउ हम लोग क्या करेंगे, इसी इक्वेशन को लेंगे और इसी के साथ दोबारा से जो है एक प्लस माइनस करेंगे और आंसर जो है हमारे पास आ जाएगा। अब ऊपर -2 को मल्टीप्लाई कर दें, -2 मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इधर जो है इधर क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा -2 और ये भी हो जाएगा हमारे पास -2, ठीक है। सो अब हम क्या करेंगे, इसको फिर से ऐड करेंगे, ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा और ये जो है ये भी सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। सो ये और ये जो है कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से क्या आ जाएगा minus into minus 3 c1 equal to, यहाँ से क्या हो जाएगा 3 1 3 3 2 6, तो -6 आ जाएगा। सो ये हो जाएगा 3 और 6, तो ये हो जाएगा -2 और c1। तो c1 की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, c1 की वैल्यू आ गई हमारे पास यहाँ पर जो है माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये प्लस वैल्यू आएगी, बल्कि ये माइनस ये माइनस ये माइनस दोनों के माइनस कट गए, तो हमारे पास c1 की वैल्यू क्या आ गई, 2 आ गई, ठीक है। सो हम लोगों ने c1 c2 की वैल्यू निकाल ली। नाउ हम क्या करेंगे, इसको इक्वेशन नंबर 1 में पुट करेंगे, ठीक है। सो इक्वेशन नंबर हमने क्या निकाला था, y is equals to c1 e की पावर x plus c2 e की पावर माइनस 2x। तो चलिए इसमें पुट कर देंगे, ये हो जाएगा y is equals to e की पावर x plus 2 e की power minus 2x and that's all. ये जो है हमारे पास हमारा जनरल solution आ चुका है और इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर 15 जो है वो सॉल्व हो गया है। नाउ चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ।